जहाँ पर इंडियान बॉक्स विस पर रॉकेट्री, ओम, पाका कॉमर्शियल, यान आई और बाई रगी इस सब फिल्मों का तुफाद चल रही है तोस्तों सब फिल्मों का भी मैं फिर्स्ट कलेक्शन की बारे में बताने वाली हूँ और अगर आप हो फिल्म लवर, तो वीडियो श्रूशन तक सब देखिया और एक लाइक भी करिये, तुछे लिए इंट्रिक बात मिलते हैं बात करू रॉकेट्री फिल्म को लेकर जहाँ पर इस फिल्म को मिला है ओडियेंस और क्रिटिक्स के तरफ से पॉस्टिव रिस्पांस और ओल ओबर इसका ब्लोकबस्टर रिवीव है और देखा जाये तो वाड़ अफ माउथ भी काफी स्ट्रॉंग है और अगर इस फिल्म का पॉस्टिव साइट की बात करू और माधवान ने रॉकेट्री फिल्म पर हानेट परसेंट अपनी कैरेक्टर में खुस काई है और नमबर टू इस उनका राइटर और ड्रेक्टर मैडी का रिसार्च रहा काफी पारफेक्ट और क्यार्फूल नमबर टू मैडी ने काफी एफिक्टिव लीप अपने अंस्वांग हीरो साइंटिस्ट नम्बि नारायन को शोकिया है जहाँ पर रोलेक्स पे अगर मारा सूरिय मैस लोड़ेट रहा तो रोकेट्री पर उन्हों न रहा कलस लोड़ेट जहाँ पर एंडिंग पे एसार के ने सब को काफी एमोशनल बना दिया और इंट्रेस्टिंग बात यह है कि रॉकेट्री का अभी तक कोई नेगिटिव रिव्यू नहीं मिला है कहा जाये तो ये फिल्म एक पर्फिक्ट बायों पिक है नाम भी नायन का उपर और काई क्रिटीस का कहना है कि ये फिल्म एक मस्ट वच फिल्म है मैं आप ही बात करती हूँ कलेक्शन को लेकर जहाँ पर रॉकेट्री को फर्स टे पर हिंदी पर कलेक्शन आजाएगा 75 लाग और टोटल कलेक्शन फर्स टे पर आते है 15 क्रॉर दोस्तों रॉकेट्री आपको कैसा लगा कॉमेंट पर बात यह और आपको का लगता है क्या रॉकेट्री बॉक्स ओफिस पर हीट हो पाएगा या नहीं आभी बात कर्थियों पक्का कॉमेर्शियाल को लेकर जहाँ पर यह रहा कोट्रूम एक्शन कॉमेडी फिल्म और सुन को मिला है मिक्स रिव्यू तो अगर इस फिल्म का पॉजिटिव साइट की बात करू तो नामबर वान इसमें माचु इस्टर गोपी जांत का कॉमेडी स पर एक फ्रेश्नेस लाने की कोशिश किया है और नामबर 4 इसमें का गुट कॉमेडी मोमेंट्स और अगर इसमें का नेगेटिव साइट की बात करू तो जहाँ पर नामबर वान पात हैं पाका कॉमेर्शियल का स्टोरी रहा काफी प्रेलिक्टेबल और नामबर 2 पर है इस ओम फिल्म को लेकर यह रहाब बॉल्यूट का एक्शन ट्रिलर फिल्म और जिसको मिला है ज्याद अतार नेगिटीव रिविव्यू थेटर काउंट की बात करूं तो जहाब पर ओम फिल्म को वाल राइट पर 2300 स्कीन पर रिज की गई है और अगर पॉस्टिव साइट की बात कर लिया with his more than high kilo का हाथ से नबर टू इसमों का music, dull narration, illogical plot और cringe dialogue को मिला है नेगिटीव रिविवू यान की आगर आप अगर आप अधितिया का डाई हाट फैन हो और अधितिया का half-necked five-sin देखने के ले एक्साइट हो तो फिर यह फिल्म आपके लिए है और नहीं तो ओम फ कैसा लगा? कामेंट पर बताईए आभी बात करती हूँ बाहरागी फिल्म को लेकर यह रहाट का अक्षिन ट्रिलर फिल्म जिसको क्रिटीक्स ओरेंस के तावसे positive response मिले ही है और अगर सुनकर positive side की बात करूँ तो इसमें century star shivaraj kumar का charming और साथ मैं मैस अफदर सब को क्या है काफ़ इंप्रेस्ट और नाबर टू पर है डॉली धननजाय का कारेक्टर जो आपको cringe moment की साथ ही साथ एक emotional touch भी देने वाले है और नाबर फ्री पर है जहापर इस फिल्म पे कोई character black या फिर white नहीं है situation wise आपको एक ही character में positive और negative दीख नजाएंगे नाबर फोर पर है इसमों का visual और music जिसको मिला है positive response और नाबर फाइफ की बात करूँ तो जहापर यह film family audience के लिए कफे अच्छा सा story है और अगर collection की बात करूँ तो जहापर कनेड़ा के यह film अपने फरस्टे पर 10 से 12 क्रार का तगरव बिनिंग ले सकते है तो यह film आपको क प्रिटर हारीनेव और इसमें आरुन विजय प्रिया भवानी लेडरोन में जाई है और इसमों को mixed positive response मिला है जहापर positive side की बात करूँ तो इसमें thrilling master आरुन विजय का action को मिला है positive review और number two पर है इसमों का direction, acting, melodrama और emotional scene और जहापर यह है एक perfect action family entertainment film और negative side की बात करूँ तो यह यानाई फिल्म का storyline को मिला है इन एक review जहापर यह फिल्म एक routine story है और अगर collection की बात करूँ तो जहापर यानाई फिल्म अपने फिल्म अपने फिर्स्टे पर 2 से 3 क्रोड का opening ले साकते है तो उसे यह रहा यानाई, पाका कोमर्शियल, ओम, बाइडगी और साथ में रोकेट झाल